प्रेज लाट फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है आज हमें एक नई गीत को लेकर आपके समीप आये हैं और इस गानी का नाम है मैं हाथ उठा कर गाऊंगा और इसका ओरीजिन स्केल जैर वो ईह है लेकिन में इसमें 2nd fret पे कैपर यूज़व उसको लेकिन फिलाल में जब मैं इसको के यूज कर रहा हूं तो यह अभी A में है लेकिन मैं इसको G सेप में बजाओंगा तो इसका काउच हम कुछ देखते हैं और इसका काउच में यूज करूंगा वो है G Em, Am, इसके बाद C भी है स presented walking to the打 with the अरुस के बाद हम लोग डीउस करेंगे और आध को एप्रकार बनिकस करेंगे और इसको घडियनी युज़ करोंगा तो आपलोग देखें है हैं आप में इसको युज़ करोंगा ताहीं हम गाने के और जाएंगे इसका हम लोग वर्स के साथ सुरू करेंगे फ़र्स वर्स जिश्यो मसी परुसा मेरा तू ही सहारा है मेरा मुश्किल समय में तू ही दिला साथ साथ ते रहेगा तू सदा फिर से रिपीट करेंगे जिश्यो मसी परुसा मेरा तू ही सहारा है मेरा मुश्किल समय में तू ही दिला साथ साथ रहेगा तू सदा तो इसका पहला वर्स था और इसमें जो मैंने स्ट्रमिंग पाटन यूज्ट किया वह कुछ इस तरह से आप मुझे फॉलो कर सकते में आपको धीरे से बजा के भी दिखाऊंगा अब मेरे पीछे बजा सकते हैं अब एक ही काट में रही है उसको धीरे से आप मेरे पीछे बजा सकते हैं और इसके पहले बर स्पर्जों में काट से उसकर रहा हूं वह है पहला जी इसके बाद में यूज कर रहा हूं एमाइनर इसके बाद में यूज कर रहा हूं सी इसके बाद में यूज कर रहा हूं डी और उसके बाद में सी दे जी में जाने के बाद एमाइनर में यूज कर र उसके बाद A minor, उसके बाद C दा C और D, मैं फिर से बरगा के सुनाता हूं आपको येजु मसी बरोसा मेरा, तू ही सहारा है मेरा मुस्खिल समय में तू ही दिला साहा, साहते रहेगा तू सदा तो ये था हमारा पहला वर्स का कॉड़, अभी हम लोग सीधा इसके प्री कॉरस में जाएंगे करूना घलाई तेरी सदा रहेगी मुझे पर तेरी विश्वास योग्यता देखोंगा मैं उम्रभर तो इसमें मैंने चार कॉर्ड यूस किया जो कि इसका प्री कॉरस है और ये हम सुरू करते हैं सी से करूना भलाई तेरी उपूप दुबारा जी में जाएंगे इसका पादी मारेगे सदा रहेगी मुझे पर दुबारा सी तेरे विश्वास योग्यता देखोंगा मैं उम्रभर तो इसमें भी हमने सेम स्वर्मिंग पाटन यूस किया और इन कॉर्ड को हमने इस्तिमाल कि आभी हम लोग जाएंगे इसका कोरस पे जो कि इस तरह से है बहात उठाक गाऊंगा ये श्यू तेरा नाम रहे उचा सिंपल बहुत सारे लोग इसमें चार कॉर्ड यूस करते हैं लेकिन हमने इसमें थीन कॉर्ड यूस किया है दुबार मैं बजा के दिखाता हूं मैं हाथ उठाक गाऊंगा ये श्यू तेरा नाम बहे उचा ने हात उठाक गाओंगा ये श्यू तेरा नाम रहे उचा तो सेकेन बार जब हम इसी को गाते हैं हम लोग फोड़ा से इंप्रोवाइस करते हैं पहली बार में में तीन कॉर्ड यूस किया पहला जी इसके बाद ऐ माइनर उसके बाद आद री उसकिया था अब सेकेन बार जब मैं हाथ उठा के गाऊंगा ताम पूछ से इंप्रोवाइस करेंगे उसमें E माइनल और A माइनल गाएंगे मैं दूबारा आपको बजा के दिखाता हूँ मैं हाथ उठा के गाऊंगा इश्यू तेरा नाम पूछ से इंप्रोच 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 से इंप्र इसका chorus part था, अभी हम लोग इसके bridge part में जाते हैं, वो कुछ इस तरह से है, बीच का मैं second verse को छोड़ रहा हूँ, जो कि पहला verse जमने की अतर से same, similar है, और हम लोग अभी इसके इसमें आते हैं, bridge part में आते हैं पूरी हो तेरी ही मलजी, आये तेरा राज यहा, तो इसमें मैं उसका रहा हूँ, E minor, आदर महिमा, उसके बाद मैं सीधा, D over F sharp, बहुत सारे लोग इसको इस तरह से भी बजाते हैं, या फिर आप इस तरह से D पकड़ के आप उपर अपना थम से भी उपर वाला जो note है, F sharp note है आप इसको आप पकड़ सकते हैं, और जो कि D over F sharp हम लोग बोलते हैं, जो कि इस तरह साउंड तरह आपको इस note को आपको emphasize करना पड़ेगा, दुबार हम रिपीट कर रहा हूँ, E minor, उसके बाद D, D over F sharp बोल सकते हैं, उसके बाद C, या फिर C slash 2 बोल सकते हैं, उसके बाद हम हमारा कुदा है, पुनी हो तेरी हिमोजी, आे तेरा राज्या, आदे और महिना हो तेरी तु ही हमारा खुदा पूरी हो तेरी ही मर्जी आये तेरा राज्या हम फिर से इसका कोरस में आएंगे मैं हाप उठा कर गाऊंगा तो यह था मैं हाथ उठा कर गाऊंगा तो यह था मैं हाथ उठा कर गाऊंगा को कार्ड्स अब हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके आप इसका कार्ड्स आप देख सकते हैं आप वहां से सीख सकते हैं और साथ ही साथ आप अपने उन दोस्तों को भी बाट सकते हैं जो गिटार सीखने में या फिर म्यूजिक सीखने में चुक रखते हैं आप मुने शेर कर सकते हैं ताकि वो भी इन सारे चीज़े को देखें सीखें और प्रभु के राजी के लिए बहुत इच्छे इस्तेमाल कर सकें प्रभु आप सभी को आसिज दे थांकिसो मच हमें देख करने के लिए और अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया ता आप नीचे जाएं और सब्सक्राइब करें प्रभु आप सभी कासिज दे जै मिसे की